So hello friends, welcome back to my channel trader Shifu. और आज के इस video में हम करने वाले हैं Candle Reading और WICK READING। सो मैंने आपके सामने जब इस पेयर को देखा then मैंने यहाँ पे एक शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड प्लेस कर दी, क्योंकि ये हमारे अकॉर्डिंग एक शॉर्ट शॉर्ट विन ट्रेड होकर रहेगी। सो बेसिकली यहाँ पे जो फॉर्मेशन हुआ है, मैंने Candle Reading और WICK READING के अकॉर्डिंग यहाँ पे जब कैंडल्स को ऑब्जर्व किया तो यहाँ पे क्या देखा कि मार्केट में जब ये कैंडल बनी, सो यहाँ पे क्या हुआ है कि इस कैंडल की जो ये विक है इसमें एक सेलिंग का और कैंडल बननी चाहिए, क्योंकि मार्केट में इस लेवल से एक बाइंग का प्रेशर आना शुरू हुआ था। Then इस गैप को फुलफिल करने के लिए यहाँ पे एक सेलिंग की कैंडल बननी चाहिए। That's why यहाँ पे हम सेलिंग के साइड में गए हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे भी सेम ही फॉर्मेशन हुआ है। इस रेड के अंदर नीचे से बाइंग का प्रेशर आया, then यहाँ पे एक सेलिंग की कैंडल्स के लिए गैप थोड़ा बहुत बच गया। That's why यहाँ पे मार्केट में एक नेक्स्ट शॉर्ट शॉर्ट सेलिंग की कैंडल बनी। सेम लॉजिक हमने यहाँ पे भी अप्लाई किया है। ये चाहे कितनी भी ग्रीन बनने की कोशिश करे, एंड ऑफ द रिजल्ट इस कैंडल को एक रेड में ही कन्वर्ट होना होगा, because ये Candle Reading और मार्केट, मतलब Candle Reading और WICK READING market में, मार्केट से आप इजीली प्रॉफिट जनरेट कर पाओगे इस नॉलेज के बेस पे। सो आप देख सकते हो हमने जो ट्रेड प्लेस की वो एकदम शॉर्ट शॉर्ट विन ट्रेड हो चुकी है। सो हमारी फर्स्ट ट्रेड हम विन कर चुके हैं। Then आपको एक और बात बता दूं कि आप जो ये टाइमर होता है इसको स्विच करके रखा करो। जैसे आप स्विच करोगे तो आपके सामने यहाँ पे ये टाइमर शो होगा। Then इसमें जो सबसे कम टाइम होता है वो एक मिनट का होता है। सो उसको सेलेक्ट करके रखा करो, जिससे कि आपकी जो ट्रेड है वो एकदम सही प्लेस हो। Then मैंने Telegram पे फ्री सिग्नल देना भी अब स्टार्ट करने वाला हूँ, क्योंकि मैं एक सीरीज़ को स्टार्ट करने वाला हूँ जो है कि टू एक्स योर अकाउंट, मतलब जो न्यू सब्सक्राइबर है जो कोटेक्स में फर्स्ट टाइम डिपॉजिट कर रहे हैं, सो ये सीरीज़ उनके लिए है और जो रेगुलर सब्सक्राइबर है उनके लिए भी। कोई भी इस सीरीज़ में ज्वाइन कर सकता है, उनको सिर्फ Telegram ग्रुप में जाके ज्वाइन कर लेना है। सो उस सीरीज़ में आपको कैसे क्या करना है वो सब मैं आपको बता दूंगा एक video के थ्रू। तो मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Then हमने हमारी फर्स्ट ट्रेड विन कर ली और हम यहाँ पे फाइंड कर रहे हैं कि हम नेक्स्ट ट्रेड कौन सी प्लेस करें। सो मैंने यहाँ पे पेयर वो वही ओपन कर रखे हैं जिसमें हमको जो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो, मतलब यहाँ पे मैं अगर सौ रुपये लगाऊँ तो मुझको जो रिटर्न मिलना चाहिए वो यहाँ पे 93% का मिल रहा है, आपको दिख रहा होगा। सो मैंने ऐसे ही पेयर को यहाँ पे ओपन करके रखा है। सो यहाँ पे मैं एक से दो पेयर को और ओपन कर लेता हूँ। Then मैं यहाँ पे एक शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड प्लेस करने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। हम फाइंड करते हैं कि नेक्स्ट ट्रेड यहाँ पे कौन सी प्लेस करें। सो यहाँ पे हम फाइंड कर रहे हैं। सो यहाँ पे मैं video को स्टॉप कर रहा हूँ। सो मैंने video को फिर से स्टार्ट कर दिया क्योंकि पीछे कोई नॉइज़ आ रहा था, that's why मैंने जाके उसको पहले बंद करके आया हूँ।
देन अब हम फाइंड करते हैं कोई नेक्स्ट trade में कौन से प्लेस कर सकता हूँ। सो यहाँ पे हम एक शॉर्ट शॉर्ट में भी एक अप साइड में जा सकते हैं। यहाँ पे जो नेक्स्ट कैंडल बनेगी वो भी एक अप साइड की ही बनेगी। दैट्स वाई मैंने यहाँ पे अप साइड में जाने का जो मेरा डिसीजन था उसको यहाँ पे पहले ही प्लेस कर दिया है। सो यहाँ पे ये चाहे कितनी भी रेड में बनने की कोशिश करे, जो नेक्स्ट कैंडल बनेगी वो ओवरऑल इस लेवल का ब्रेकआउट करके ही आएगी। दैट्स वाई मैंने यहाँ पे जब इसको देखा तो मैंने एक trade प्लेस कर दी, क्योंकि इसका ओवरऑल जो रिजल्ट है वो यहाँ पे अप का ही होकर रहेगा। सो यहाँ पे लॉस जाने के चांसेस इसको जीरो परसेंट है। और अगर आपको ऐसे ही नॉलेज सीखनी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। देन मैं जो मार्केट बिहेवियर है उस पर भी एक डिटेल video लेके आने वाला हूँ और मैं ऐसे ही शॉर्ट शॉर्ट आपको फ्री में प्रोवाइड करवाने वाला हूँ, जिससे कि आप फर्स्ट टाइम जब डिपॉजिट करो तो अपनी जो अकाउंट है उसको ग्रो कर पाओ। सो यहाँ पे हमने बाइंग के साइड में जाने का डिसीजन क्यों लिया वो मैं आपको बताऊँ। तो यहाँ पे जो वी पैटर्न है उसका यहाँ पे ओवरऑल फॉर्मेशन होना शुरू हो चुका था। देन यहाँ पे एक हैमर कैंडल बनी और यहाँ पे जो बाइंग का इंपल्स था वो आपको प्रॉपरली यहाँ पे शो हो रहा होगा। जो आपको बाइंग का इंपल्स है वो वहाँ पे दिख रहा होगा। पहले ये एक वी कैंडल बनी, देन यहाँ पे ये एक उससे भी स्ट्रॉन्ग, तो यहाँ पे एक शॉर्ट शॉर्ट बाइंग की कैंडल बननी चाहिए थी। लेकिन बिकॉज ऑफ क्या पता मार्केट यहाँ पे एरर दे दे, या अगर ये बाइंग की बना था तो भी नेक्स्ट trade हम विन नहीं करते। तो इसके अकॉर्डिंग मैंने जब देखा तो मैंने मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे जो नेक्स्ट trade बनती, अगर ये trade लॉस होती तो नेक्स्ट trade तो यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट ग्रीन की बनती जो इस लेवल का ब्रेकआउट करती, क्योंकि वी पैटर्न का यहाँ पे ये ब्रेकआउट करना चाहती थी, क्योंकि बाइंग का एक इंपल्स था इसमें। दैट्स वाई मैंने ये trade यहाँ पे ही प्लेस कर दी, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग ये मुझको पता था ट्रेड विन होके रहेगी। सो हम सेकंड trade भी विन कर चुके हैं। देन आज की हमारी थर्ड trade प्लेस करूँगा, देन बैक टू बैक तीन शॉर्ट शॉर्ट के साथ हम जो आज का सेशन है इसको यहाँ पे ओवर करेंगे। सो कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लिया करो। देन मैं जो मार्केट बिहेवियर है उसकी सीरीज़ को जल्दी स्टार्ट करने वाला हूँ। अगर इस पर सौ कमेंट हो जाता है देन मैं मार्केट बिहेवियर की सीरीज़ को स्टार्ट कर दूंगा। देन पहले कौन सा सीरीज़ स्टार्ट करूँ, जो रेगुलर व्यूअर है उन सबको पता है। सो यहाँ पे मैंने एक सेलिंग के साइड में जाने का डिसीजन लिया है। यहाँ पे बेसिकली एक टाइमर बचा था, लेकिन मार्केट को इस लेवल से नीचे ही जाना है। दैट्स वाई मैंने यहाँ पे एक सेलिंग में जाने का डिसीजन लिया। मैंने यहाँ पे टाइमर को देखा नहीं, वो मेरे लिए एक बहुत गलती हो सकती है, क्योंकि अगर मैं इस टाइमर के अकॉर्डिंग trade प्लेस करता तो शायद मैं और भी ज़्यादा श्योर हो सकता था, लेकिन मार्केट को इस लेवल इस लेवल से नीचे ही बनना था। दैट्स वाई मैंने यहाँ पे एक सेलिंग में जाने का डिसीजन लिया था। सो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मार्केट एग्जैक्टली इसी लेवल से अब ये नीचे जाएगा, अब ये शॉर्ट शॉर्ट नीचे जाके रहेगा। फिर भी अगर ये trade लॉस होगी तो हम मार्टिंगल का यूज़ कोई अदर पेयर में करेंगे, लॉस होने तो नहीं चाहिए, क्योंकि अगर मैं आपको लेवल यहाँ पे ड्रॉ करके बताऊँ, सो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन को लेता हूँ, देन यहाँ पे मैं लेवल को ड्रॉ करता हूँ। सो यहाँ पे ऐसे हम यहाँ पे जो लेवल्स है उनको यहाँ पे ड्रॉ करना शुरू कर देते हैं। सो यहाँ पे मैंने चार लेवल्स को ड्रॉ किया है। सो इन लेवल्स को अब देखते हैं, पहले ये trade देखते हैं कि ट्रेड विन होती है लॉस होती है। सो यहाँ पे मैंने लेवल्स को कैसे ड्रॉ किया है वो भी मैं आपको प्रॉपर बता दूंगा।
देन हम इस ट्रेड को देखते हैं पहले कि जो ये ट्रेड है इसका जो रिजल्ट है वो क्या होता है। देन मैं आपको जो रीज़न है वो भी प्रॉपर एक्सप्लेन कर दूंगा। सो, जिनको पता है वो पहले ही कमेंट कर दो, जिनको पता है कि यहाँ पे कौन से पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है। वैसे यहाँ पे एग्जैक्ट तो नहीं बना है, लेकिन यहाँ पे जो मार्केट में जो इम्पल्स आया था सेलिंग का उसके बेस पे मैंने यहाँ पे ट्रेड पेश की थी। सो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने ये ट्रेड भी एक श्योर शॉट विन ट्रेड कर लिया और बैक टू बैक हमारी आज की तीनों trade sure shot win trade हो चुकी है। सो आई होप आपको आज का ये video भी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। देख हमने यहाँ पे कैसे ड्रॉ किया वो आपको प्रॉपर बता देता हूँ। सो यहाँ पे हमने जो ड्रॉ किया वो है सप्लाई जोन, और बेसिकली इस की पॉइंट से मार्केट में एक रिजेक्शन भी आ रहा था जो आपको क्लियरली विजिबल हो रहा है। देन यहाँ पे क्या हुआ है कि मार्केट में ये जो कैंडल्स बनी है यहाँ पे ये बनी है बेस कैंडल्स, ठीक है। तो बेस कैंडल्स में हमने जो ये है ये ग्रीन वाली, इस पे यहाँ पे एक लेवल्स को ड्रॉ कर दिया क्योंकि ये जो हाईएस्ट वीक है वो इसी लेवल पे है। देन हाईएस्ट वीक पे, देन हाईएस्ट बॉडी पे हमने इस लेवल को ड्रॉ कर दिया। तो यहाँ से एक सेलिंग का जो रिजेक्शन था वो आ रहा था। अब बेसिकली अगर कोई इसको ना माने सेलिंग जोन, तो एक बात और बता दूं कि मार्केट बिहेवियर के अकॉर्डिंग भी बताऊं तो मार्केट में जब एक डाउन ट्रेंड आता है देन यहाँ पे एक रिवर्सल बनता है। जैसे ये होता है एक रिट्रेसमेंट, अगर थोड़ा बहुत मार्केट नीचे आने के बाद में थोड़ा सा एक पुल बैक की कैंडल बनाए तो वो होती है रिट्रेसमेंट, मतलब थोड़ा बहुत रिटेस्ट कर रहा है मार्केट उस लेवल को। सो मार्केट जब इस लेवल पे आया तो मार्केट ने रिटेस्ट किया। सो मार्केट बिहेवियर के अकॉर्डिंग मार्केट इस लेवल पे आएगा तो फिर से एक बार रिटेस्ट करेगा। अब मार्केट इतना नीचे जाए या ना जाए वो मार्केट पे डिपेंड करता है, लेकिन जो यहाँ पे ये थोड़ा बहुत रिटेस्ट हुआ है तो वो यहाँ पे भी सेम लेवल पे होना चाहिए। दैट्स वाई यहाँ पे हमने एक सेलिंग में जाने का डिसीजन लिया था और इसमें आपको पता होगा तो एक सेलिंग का जो इम्पल्स होता है वो भी हमको देखने को मिला था। जैसे यहाँ पे ये देखोगे तो ये एकदम बुलिश कैंडल बनी है, यहाँ पे कोई भी सेलिंग का प्रेशर नहीं दिखा, लेकिन इसमें हमको सेलिंग का प्रेशर दिखा था। सो हमने इस ट्रेड को भी विन कर लिया और जो हमारा सेशन है उसको भी हमने यहाँ पे तीनों ट्रेड विन करके ओवर कर लिया है। सो आई होप आपको आज का ये video भी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। सो ज़रूर से जाके टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर लो, क्योंकि ये अपॉर्चुनिटी सिर्फ उन्हीं बंदों के लिए है जो रियल में ग्रो करना चाहते हैं, जिनके पास अभी शुरू में कॉन्फिडेंस नहीं है। दैट्स वाई मैं चाहता हूँ कि एक बार अगर आपका जो अकाउंट है उसको ग्रो करवा दो तो मुझको भी लगेगा कि मैंने जो ये टेलीग्राम मतलब वाई टी चैनल बनाया है ये बेसिकली मैंने नॉलेज के पर्पज़ से ही बनाया था। फिर भी अब देखते हैं कि जो आप हो वो ज्वाइन करना हो तो कर लेना, फ्री चैनल है, कोई भी ऐसा नहीं है। So okay friends, thanks for watching.